सो कैसे वच्चो वेलकम टो एर्विन सिंग एकेडमी वी आ डिस्कसिंग मोसन एंड इस इलिक्षिन नुबर टू आई होब आपने अभी तक पार्ट वन नहीं वाच किया है तो उसे देख लीजे ताकि आपको बहतर समझ में आए इसमें हम बात करने वाले हैं यूनिफॉर्म और नौन यूनिफॉर्म मोसन की और यूनिफॉर्म और नौन यूनिफॉर्म मोसन क्या है पिछले क्लास में हमने सिखा था कि मोसन क्या होता है लेकिन सबसे पहले यह सीखते हैं कि मोसन इन स्टेट लाइन क्या होता है तो मोसन इन स्टेट लाइन और स्टेट लाइन जैसा पोजिशन चेंज करता है, तो उसकी मेंग्टूड लगतार जाती है, डारेक्शन भी बदल सकता है, अगर वो अपने डारेक्शन को चेंज करें, अगर डारेक्शन ना चेंज करें, एक ही डारेक्शन में सीधे चला जाए, तो उसको हम कहते हैं, मोसन एलांग स्ट्रेट है तो यहां से सुरू कर रहा है ऑपनी पुझीशन यहां से अपनी यातरा सुरू कर रहा हको चलता जा रहा है कोई कार है house और आप देखेंगे कि यहां पर जब आप ऑप जर्विया तब टाइम 0 था टाइम ऐसे जीरो नहीं होता लेकिन जब उसे आप आपने observation शुरू किया, तब कि time को हम zero माल लेते हैं, तब car यहां पे थी, यह कोई car है, यह object है, जो यहां पे थी, मुझे इतना अच्छा car बनाने आता नहीं है, तो ऐसा ही एक बना दिया, कि यहां पे कोई object था, एक second बात देखा, तो यह object कुछ ही यहां पे आ गया, इस तरह का, दो second बात देखा, तो object यहां पे आ गया, इस तरह का, ठीके न, तीन सैकेंड बात देखे, एक second, दो second, तीन second, ऐसे इसकी पोजीशन जो है, वो लगतार बदल रही है, और एक ही डारेक्षिन में लगतार चल रहा है, चार सिकन के बाद यहां, पांच के बाद यहां, छे के बाद यहां, साथ के बाद यहां, आठ के बाद यहां, नौ के बाद यहां, दस के बाद यहां, ऐसे, और यह मान लेते हैं कि यह जो distance है, वो एक मीटर की बरावर दूरी पर है, यह एक-एक मीटर का है, तो हम कहेंगे कि वन मीटर एक सेकेंड में उसकी distance बढ़ रही है और एक second के बाद वो जो है वो एक मीटर दूर हो जाता है इस reference point से this is called reference point ये reference point है और इस reference point से ये कितना दूर हो जाता है तो एक second बाद जो है वो एक मीटर दूर हो जाता है दो second बाद यहां से यहां तक कितना distance हो गया दो मीटर, तीन सिकंड बाद तीन मीटर, चार सिकंड बाद चार मीटर और दस सिकंड बाद दस मीटर. तो इसकी position को अगर हम describe करें और एक table बनाएं कि इसकी position कब कितनी है, तो हम यह कह सकते हैं कि इसकी position जो होगी, position और time के हिसाब से कैसे बदल रहा है, यह अगर दिखाने की कोसिस करें, तो हम यह कह सकते हैं, कि इसकी position time के हिसाब से बदल रही है, और time जब 1 second है तब क्या हो रहा है, 2 second है तब क्या हो रहा है, 3 second है तब क्या हो रहा है, इस हिसाब से हम इसको एसे कर देता हूं, describe कर सकते हैं, पोजिशन को और ये मन लेते हैं कि ये है time in second, in second और ये है distance in meter, in meter, ये हो गया, एक सेकेंड के बाद कहा है तो एक सेकेंड के बाद यहां है जीरो सेकेंड पर जीरो डिस्टेंस है कोई भी डिस्टेंस ही नहीं यहां से उपजर्विशन किया एक सेकेंड बाद एक है मीटर है दो सेकेंड बाद दो मीटर है तीन सेकेंड बाद तीन मीटर है चार सिकंड बाद 4 मीटर है, पांच सिकंड बाद इसकी पोजिशन 5 मीटर है, 6 सिकंड बाद 6 मीटर है, 7 सिकंड बाद 7 मीटर है, और 8 सिकंड बाद 8 मीटर है, और 9 सिकंड बाद 9 मीटर है, और 10 सिकंड बाद 10 मीटर है, यह इस तरीके से हम कह सकते हैं, कि इसकी पोजिशन जो वो microsecond में भी हो सकता है, millisecond में भी हो सकता है, hour भी हो सकता है, day भी हो सकता है, but time की standard unit second है, इसलिए हमने second में लिखा है, ठीक है, time की standard unit क्या है, second, और length की standard unit क्या है, meter, इसलिए हमने meter में लिखा है, time की standard unit, यानि SI unit होती है, time की unit होती है, unit of time is second, ठीक है, इसलिए हमने second में लिखा, और length, that is distance, इसको हम meter में measure करते हैं, इसको S से represent करते हैं, इसको M से represent करते हैं, तो particle की एगर position एक ही direction में चल रही है, इस तरीके से, और time के साथ, उसका position लगातार बदल रहा है, तो हम उसको कहते हैं, motion along straight line, इसको हम कहेंगे, motion along straight line, motion along straight line, motion along straight line, state line, अब state line का मतलब ये मत समझें, आप ऐसे लिखते हैं, same color से, motion along straight line, कि हमेशा horizontal यहां पर चल रहा हो, तो हम उसे straight line कहेंगे, कि car कोई सड़क पर चल रही है, सीधी सड़क पर जा रही है, तो उसको state line कहेंगे, आप cycles एकदम सीधे जा रहा है, तो state line हो गया, है न, लेकिन क्या हम उपर की और जाएं अगर state ऐसे सीधे, तब भी state line होगा, कोई येंद उपर से निचे एकदम vertically downward किर रहा हो, तब भी state line होगा, कोई ऐसे एकदम सीधा सा तिर्चा रहा हो, तब भी state line होगा, ऐसे जा रहा हो, तब भी state line होगा, मतलब कहीं पर भी हो, डारेक्शन उसकी चेंज न हो, तो उसको हम कहेंगे motion along state line, if body, इसको ऐसे लिखेंगे, motion of body, motion of body, is said to be, to be in a state line, a state line, if its sense of motion, sense of motion, that is direction, doesn't change, changes, with increasing time, increasing time during motion, during motion, so it is called motion along a state line, ठीक है न, ऐसा कुछ भी हो सकता है, जो बिना direction change किये, चल रहा हो, for example, a body is freely falling under gravity, a body is dropped, drop from certain height, certain height, its motion is along a state line, ये उपर से सीधे निचे की और गिरेगा, ऐसे, ये बोडी, ऐसे गिरेगा सीधे, नीचे की हो, तो इसको a state line कहेंगे, ठीक है न, इस तरीके का बोडी, कोई car, a car is running on the road, a car is running on a state road, a state road, तो इसको हम कहेंगे, motion along a state line, ऐसे, यहां से सीधे ये car, इसी direction में चल रहा है, तो भी ये state line हो गया, तो motion along a state line, ये होगा, जब when direction does not change, when direction of motion, direction of motion doesn't change, not change, ठीक है, तो हम उसे कहेंगे, motion along a state line, ठीक है, अब जैसे कि मैंने कहा था, कि हमें बात करनी है, uniform and non-uniform motion, uniform, motion and non-uniform motion, non-uniform motion, ये क्या, motion में भी uniform or non-uniform हो सकता है, yes, motion में भी non-uniform और uniform हो सकता है, motion, तो uniform motion क्या है, non-uniform motion क्या है, ये हमें सीखना है, ठीक है, तो सबसे पहले सीखते है, uniform motion क्या है, uniform motion, किसे कहेंगे, जैसा कि उपर में एक जाम पर लिखा था, देखा था कि हर एक second में, एक मीटर की दूरी तय कर रहा था, यानि equal distance change हो रहा था in equal interval of time. तो उस motion को हम uniform motion कहेंगे. When a body changes its position with equal magnitude in equal interval of time, in equal interval of time, then motion of the body is said to be uniform motion. When body changes its position with equal magnitude i.e. equal distances travel in equal interval of time, तो उसको हम uniform motion कहेंगे. आभी uniform motion along street line भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है. यह circular motion भी हो सकता है. But हम उसको uniform motion कहेंगे. When body changes equal position with equal magnitude of position in equal interval of time. तो जैसा कि हमने example लिया था, वही example फिर से ले लेते हैं. यह देखिए, body यहां से चलना सुरू किया, और यहां तक गया body. और इसने जो है, यहां पे 0 था, यह 1 है, यह 5 मीटर है, यह 2 में 10 हो गया, 3 में 15 हो गया, 4 में 20 मीटर हो गया, 5 में 25 मीटर हो गया, 6 में 30 मीटर हो गया, साथ में 35 मीटर हो गया यह 5 मीटर का distance है यहां से यहां तक 10 मीटर का distance है मतलब यह भी 5 है ठीक है इसी तरह से यह भी 5 है तो यह पूरा कितना हो जाएगा 15 तो हर एक interval में हर एक second में time यह है time 0 है तो 0 में 0 distance है एक सेकंड के बाद कितना है, तो 5 मीटर, 2 सेकंड के बाद उसकी पोजिशन कितनी है, 10 मीटर, 3 सेकंड के बाद 15, यानि equal interval of time में, एक एक सेकंड में, equal magnitude of distance travel कर रहा है, यानि 5, 5, 5, इस तरह से, तो हम इस motion को कहेंगे कि uniform motion है, तो इसी प्रकार से, non-uniform motion क्या होगा, अब non-uniform motion करें, तो ऐसा कह सकते हैं, non-uniform motion, अब यह अशी बात है कि जब equal time interval में, unequal distance travel करें, तो हम उसे कहेंगे क्या, कि non-uniform, if a body travels on equal distance, in equal interval of time, interval of time, or equal distances in unequal interval of time, then motion of body is said to be, body is said to be non-uniform, इसको अपनोड कर ले जाए, non-uniform, एक किना, तब motion of body क्या कहला आएगा, non-uniform, एक किना, मतला, कि अगर body ऐसे travel करें, और यह कह दें, कि यहां से, एक second में body ने, यहां पर time 0 था, 0 था, एक second में 5 meter की distance travel किया, दूसरे second में 8 meter की distance travel कर लिया, दो second में कितना चला गया, 8 meter और travel कर लिया, तीसरे second में 7 meter travel कर लिया, चौथे second में 10 meter की distance travel कर लिया फिर, या 6 meter की travel कर लिया माल लिजिए, और पांच में second में 10 meter की distance travel कर लिया, ऐसा कुछ, तो हम इसके motion को कहेंगे, non-uniform, equal interval of time, time तो एक ही second का है, लेकिन distance जो है, वो अनिक्वल है, यहाँ पे 5 का distance, फिर उसके बाद 8 meter, फिर उसके बाद 7 meter, इस तरीके से, और फिर उसके बाद 6 meter, फिर 10 meter, ऐसे distance travel कर रहे हैं, equal interval of time में, unequal distance, तो ऐसे में हम body की motion को क्या कहेंगे, non-uniform motion कहेंगे, ठीक है, इसको अगर आप table एक बनाओ, तो ऐसे बना सकते हो, कि एक table बनाएं, तो इस तरह का एक table बनाया जा सकता है, यह table मान लेते हैं, ठीक है न, तो इसमें भी आप, इसको अटा देता हूँ, थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा, line का उनायता हूँ, ठीक है, यह देखे, यह हम बना लें, और इसमें यह कहें कि time interval क्या है, time interval जो है, वो equal है, बट distance जो है, वो क्या है, unequal है, तो यहाँ पर भी यह ही लिख देते हैं, यह time in second, ठीक है, and distance in meter, distance in meter, तो इसके motion को हम कहेंगे, जैसे time t is equal to 0 था, तो distance 0 था, t1 था, तो यह 5 meter था, t2 था, तो यह कितना distance चबल कर लिया, 5 और 8 मिल करके 13, ठीक है, 13 meter आ गया, और उसके बाद फिर 3 सेकेंड बाद कहां चला गया, 20 meter, और 4 सेकेंड बाद फिर 26 meter, और 5 सेकेंड बाद फिर कहां पर, तो 5 सेकेंड बाद यह 36 meter की दूरी टर्म कर लिया, तो equal distances में यह position from origin हमने लिखा, अल्दो हर एक सेकेंड में distance जो है, वो यह अलग-अलग है, यह distance from origin है, distance traveled in meter, तो meter total distance travel है, इस प्रकार से आईए, अब इसे थोड़े ग्राफ के जरीए समझने की कोसिस करते हैं, कि यह non uniform और uniform motion कैसे होगा, और position time graph का क्या मतलब है, position time graph से ही हम non uniform और uniform motion की बात कर सकते हैं, यह देखिए, अगर मैं यह कहूँ कि यह time है, और यह position time graph के लिए, तो यह x axis है, यह y axis है, इसको आप time के रूप में कह सकते हैं, कि यह time को represent करता है, in second, और यह distance को represent कर रहा है, in meter, ठीक है, यह origin है, point of reference है, तो यहाँ से अगर मालने थे हैं, कि जैसा मैंने कहा था, कि एक second बाद मालीजे, पांच meter की distance travel कर रहा है, दो second बाद 10 की कर रहा है, तीन second बाद 15 की कर रहा है, चार second बाद 20 की कर रहा है, यह हो गया, पांच, यह 10, यह 15, इस तरह से, चार सेकंड बाद 20 की कर रहा है, 20 डिस्टेंस टेफल हो रही है, तो इस तरीके से इसका ग्राफ जो बनेगा, वो कैसा बनेगा, तो ये ग्राफ एक स्टेट लाइन बनेगा, जो की ऐसा होगा, ठीक है, ये 5 सेकंड बाद 25 का कर लेगा, ठीक है, ये हो गया, 5 सेकंड बाद 25 का कर लें तो यह पांच सिकंड बाद 25 का हो गया तो यह ही पॉइंट है इस में देखें एक सिकंड बाद यह पांच मीटर का डिस्टंस हो गया दो सिकंड के बाद यह 10 का हो गया है ना तीन सिकंड बाद यह 15 मीटर का डिस्टंस हो गया है ना यह तीन देखें चार सिकंड बाद यह 4 सिकंड है, और यह 20 मीटर का डिस्संस हो गया, तो इस तरीके से यह 4 का हो गया, इसी तरह से यह 5 के, यह 25 का हो गया, तो यह 25 मीटर का डिस्संस जो है, वो 5 मीटर के बाद हो गया, 5 सिकंड के बाद हो गया, तो इस तरह से यह डिस्संस, तो एक स्टेट लाइन मिलेगा, फैनली हमें और इस इस अपूर की को हम कहेंगे ही यह मौसल गोन्गे स्टेट लाइन है और यह युनिफार्मों भूसलिकी तो जब ग्व्च एक इनर्ड गोरी की तरह हो तो उसे हम कहेंगे कि वो क्या है uniform motion और अगर graph ऐसा uniform state line की तरह ना हो जैसे कि यह हमने किया थोड़ा और आगे बढ़ा दें यहां पर यहां तरह ठीक है तो यह state line अगर होगा तो इसका मतलब है कि यह एक uniform motion तो यह हुआ uniform motion इसको हम कहेंगे uniform motion ऐसा position time graph में यह uniform motion को रिपरजेंट कर रहा है इसी तरह से अगर दूसरा graph लें जिसमें यह चीज बदल रही हो लगातार समय के साथ जैसे यह है ज्यान से देखें तो इसमें क्या हो रहा है कि इसमें यह एक second है यह दो second है यह तीन second है यह चार second है यह पांच second इस तरह से होगा और यह जैसे कि मैंने कहा था उपर में कि पहले में पांच है दुसरे में साथ है आठ है तो आठ पांच ते रहा हो गया यहां तक आते आते हैं तो इस तरीके से यह distance को सेम है लेकिन यह यहां पर unit सेम लिख देंगे बट distance अलग लग 10 यह 15 यह 20 इस तरीके से तो यह एक ग्राफ जो होगा तो पहले एक मीटर में पांच उसके बाद यह 30 जी से इस तरह कबड़ेगा और इस ट्रेट लाइन की तरह होगा तो इस ग्राफ को हम कहेंगे नौन यूनिफॉर्म मोसन यहlla knowing uniform मोसन भी यह है data in को रिपरेजेंट कर रहा है time को in sekन और यह जो है वह distance को कर रहा है इन मेंटर तो जो ग्राफ एक अधो कोई भी तो इस का मतलब है कि वह नानुनिफॉर्म मोसन को मीपरेजन्ट कर रहा है और अगर state लाइन है तो इसका मतलब यह है कि वो uniform motion को represent कर रहा है इस graph का नाम क्या होगा कौन सा graph है यह इसको कहते हैं position time graph position time graph ठीक है एक चीज और बता दूँ कि अगर मालनों कि ऐसा कोई position time graph हो जाए जिसमें यह time है time इधर की और है टी और position इधर की और है distance डी इधर की और है और यह है एक state line तो इसको आप क्या कहेंगे यह किस तरह का गर्व है तो यह graph में क्या हो रहा है कि time बेसक बदल रहा है लेकिन position जो है body का वो change नहीं हो रहा है एक second बाद भी वही है दो second बाद भी वही है position तो वही है चाहे जितना हो यहां से माल में जैसे 10 meter है तो 10 meter है 10 second बाद भी वही 10 meter है तो ऐसी position को हम कहेंगे कि ऐसे graph जो position time graph होगा इसमें body कहा होगा तो body is in rest position time graph अगर इस तरह का हो तो इसमें हम कहेंगे कि body is in rest ठीक है तो यह rest को represent कर रहा है curve को हो तो यह non uniform motion को represent कर रहा है और straight line हो तो यह uniform motion को represent कर रहा है यह भी है position time graph ठीक है तो आप graph के जरीए भी समझ गया है table के जरीए भी समझ गया है और practical life में भी हमने आपको बता दिया कि जब कोई body बीना direction किये change किये चलता है तो उसको motion in one direction कहते हैं और अगर equal magnitude equal interval of time में cover करता है तो उसको हम कहते हैं कि body की motion जो है वो uniform है और अगर equal distance टेवल करता है in equal interval of time तो उसको हम कहते हैं क्या non uniform motion है यह भी कह सकते हैं कि equal distance in unequal interval of time तब भी body क्या कहलाएगी non uniform motion ठीक है equal distance in equal interval of time है तो उसको uniform motion तो यह बात आप समझ गया होंगे फिर बाकी की अचरचा अगली class में होगे तब तक आप इसको अच्छे तरह से समझ ले revise कर ले और फिर अगली class में मिलते हैं तो नहीं बात बताऊंगा speed और distance के बारे ठीक है